जब कोई एक रिमार्केबल पॉइंट टारगेट बार टच करता है तो उसकी शोर, उसकी गूंज दूर तक जाती है। तो हमारा भारतीय share market भी एक ऐसे रिमार्केबल पॉइंट को टच किया है, एक बार को टच किया है जो कुछ साल पहले तक लोग इमेजिन नहीं कर पाते थे, कल्पना ही नहीं कर पाते थे। ये जो जर्नी है Sensex की 100 पॉइंट से, BSE की 100 पॉइंट से 75,000 तक की, इसके बारे में बात करता हूं। और क्या अभी तक आप इसके पार्टिसिपेशन में, इसके, इसमें सहभागिता कर पाए हैं कि नहीं कर पाए हैं, ये भी मैं आपसे पूछूंगा। Because अगर आप इस success story के एक छोटे से किरदार या बड़े किरदार नहीं है तो क्या आपने काफी कुछ मिस तो नहीं कर दिया? इसकी बात कर रहा हूं मैं आज, क्योंकि नाइन्थ अप्रैल को Sensex ने टच किया 75,000 का मार्क, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है जो आने वाले टाइम को और ज्यादा मोटिवेट करेगी। और बहुत सारे लोग इस हिस्ट्री को में पार्टिसिपेट किए थे, कई लोगों को ये मोटिवेट किया। आगे बढ़ने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, इसमें बहुत सारी चीजें Finance, personal ग्रोथ, कॉर्पोरेट और ऑफ कोर्स कंज्यूमर रिलेटेड चीजें मैं बात करता हूं। मेरा नाम धनंजय है। 1979 थर्ड अप्रैल, 1979 थर्ड अप्रैल यानी आज से लगभग 45 साल पहले Sensex ने टच किया था 100 का मार्क्स, 100 का मार्क, मार्क्स नहीं गलती से बोल गया, 100 का मार्क। आज 75 के मार्क पे है। उसके बाद जब अगला 100 से 10 गुना बढ़ना हुआ, यानी 1000 तक पहुंचना हुआ, 10 गुना यानी 1000% का ग्रोथ आया 1990 को ट्वेंटी थर्ड जुलाई, ट्वेंटी थर्ड जुलाई 1990, यानी 11 सालों में 1000 गुना। एक रुपया लगाए होते तो 10 रुपया हो जाता, 100 रुपया लगाए होते तो 1000 हो जाता। आ, तो ये जो ग्रोथ हुआ वो 11 सालों में हुआ। उसके बाद 30 दिसंबर 1999, यानी इस अगले 9 साल में, 1999 में अगले 9 सालों में Sensex ने टच किया 5000 का मार्क, 5 गुना 500% का ग्रोथ। उस टाइम मेरे जैसे बहुत सारे लोग कॉलेज में या स्कूल को खत्म कर रहे होते हैं। उसके बाद अगला जो 10,000 यानी डबल का फिगर हुआ वो 2006 में हुआ, अगले 7 सालों में, वो 6 फरवरी को, 6 फरवरी 2006 में मार्क आ गया 10,000 का। बिलीव मी, उस टाइम काफी लोग शेयर की तरफ धीरे-धीरे जानने लगे थे। मैं भी उस टाइम mutualfund में इन्वेस्ट किया था और मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है, मेरे mutualfund एडवाइजर ने बोला था कि बहुत जल्दी share market 25,000 को टच करेगा और उसके बाद वो 1 लाख को भी टच करेगा। उस टाइम बताया था, 2006-7 की बात है, फोर, फोर से 6 की बात है। और आज देखिए 75 पे पहुंच गया। तो जर्नी पे हम पहुंच गए हैं 10,000, जो 6 फरवरी 2006 में टच किया। उसके बाद कोरोना में थोड़ा डिप आया, और उसके बाद जब डिप के बाद ये ट्वेंटी फ़र्स्ट, अच्छा मैं ट्वेंटी आम चुनाव का सिक्स फरवरी के बाद मैं अब पच्चीस हजार की जर्नी पे आता हूं। 2006 सिक्स फरवरी के बाद सिक्सटीन्थ मई 2014 ये आम चुनाव का नतीजा आया, मोदी जी की सरकार आई, उसी दिन Sensex ने टच किया 25,000 का मार्क। उसके बाद आ जाते हैं अगला 25,000 से डबल पचास हजार का फिगर से के पहले कोरोना की एक सुनामी आ गई, जिससे काफी उथल पुथल मच गया, Sensex भी काफी डिप किया, लेकिन जो लोग बने रहे, भरोसा रखा उन्होंने, उनको रिवार्ड मिला। उनको रिवार्ड मिला ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 2021 और उस टाइम Sensex ने टच किया 50,000। और इस टाइम इनफैक्ट जो कोरोना के बाद वाला फिगर है ये काफी ज्यादा लोगों को मोटिवेट कर गया, क्योंकि पचास हजार का फिगर छोटी बात नहीं होती है। पहले इलेक्शन में पच्चीस हजार, दूसरे इलेक्शन में पचास हजार, अब तीसरे इलेक्शन से जस्ट पहले 75,000 का मार्क जो आया वो आया सिक्सटी, वो आया नाइन्थ, नाइन्थ April 2024, यानी 21 से, ट्वेंटी वन, two thousand twenty one से 2024, यानी सिर्फ तीन सालों में Sensex पच्चीस हजार, रिमार्केबल, इससे पहले इतना कभी नहीं ग्रोथ आया था, बढ़ गया। और अब हम एज्यूम कर रहे हैं कि ये मार्केट एक लाख तक कब पहुंचेगा, शायद अगले तीन सालों में, शायद अगले दो सालों में। और मार्केट कैप शुरू शुरू में जब सरकार आई थी ये, यानी सिक्सटीन्थ मई 2014, उस टाइम Indian market cap था share market का 81 लाख करोड़, और आज की डेट में Indian market cap है 400 लाख करोड़। अगर इस बीच देखा जाए कौन-कौन से, कौन-कौन से शेयर्स में, कौन-कौन से सेक्टर में तेजी आई, तो तेल और गैस में 1.74% का तेजी आया, जो परसों का एक मार्केट था। ऊर्जा में 1.76, मेटल में 1.66, धातु यानी कमोडिटी में 1.30 एंड सर्विसेज में 1.16 की तेजी आई। तो ये सारे जो ग्रोथ फैक्टर है इंडिया की स्टोरी का, मुझे लगता है हम सबको इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, हम सबको इसमें अपने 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 वेल्थ को ग्रो कराना चाहिए। लेकिन याद रखिएगा, share market को में बिना रिसर्च के जाने से घाटा हो सकता है, और बहुत अच्छे एक एडवाइजर से सजेस्ट करिए, सजेशन लीजिए या खुद रिसर्च करिए, तब इस पे जाइए। जो व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पे ज्ञान मिलता है उसमें जाने से पहले मैं सबको सजेस्ट करूंगा कि अपना रिसर्च करिए और फिर जाइए। लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी को देखिए, लॉन्ग टर्म ग्रोथ को देखिए, तो आप इसमें काफ़ी अच्छा बेनिफिट बना सकते हैं। So it was all. Thank you very very much. Bye bye, take care.